आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, the question is how many squares are there in the given figure. तो बेसिकली इस figure में टोटल नंबर ऑफ squares हमें काउंट करने हैं। तो यहाँ से number of squares equal to ये first square, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, nine और यहाँ पे ये वाला जो हो जाएगा जिसके अंदर ये चार है ये हो जाएगा टेन। तो यहाँ से ये टेन स्क्वायर हमें पता चल गए। उसके बाद अगर हम यहाँ से देखें तो एक स्क्वायर ये भी है, एक स्क्वायर ये भी है, एक स्क्वायर ये भी है, एक स्क्वायर ये भी है और एक स्क्वायर ये वाला भी है, ठीक है। तो ये कितने हो गए, फाइव स्क्वायर ये हो गए, तो फाइव और ऐड हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे भी एक स्क्वायर है, यहाँ पे भी एक स्क्वायर है और एक स्क्वायर ये वाला भी है। तो यहाँ से कितने स्क्वायर और काउंट कर लिए हमने, थ्री और कर लिए। उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें, एक स्क्वायर यहाँ पे भी है, एक स्क्वायर यहाँ पे भी है और एक स्क्वायर ये वाला भी है। तो यहाँ से भी थ्री काउंट करें हमने और, तो थ्री और ऐड हो जाएंगे। उसके बाद एक स्क्वायर यहाँ पे भी है और एक स्क्वायर ये वाला भी है और एक स्क्वायर ये जो बाहर सबसे बड़ा वाला स्क्वायर है, एक ये भी स्क्वायर है। तो यहाँ से भी बेसिकली हमने तीन स्क्वायर काउंट कर लिए। अब हम इनका टोटल कर लेते हैं। तो ten plus five is fifteen plus three plus three plus three is nine. तो यहाँ से इसका जब टोटल करेंगे कितना आ रहा है, ट्वेंटी फोर आ रहा है। तो इस figure में ट्वेंटी फोर squares हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option one, twenty four. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।